यह संपूर्ण संसार दुखों का घर है। यहां दुख अधिक है और सुख तो नाम मात्र का है। मतलब संसार में अधिकांश व्यक्ति दुखी ही हैं, सुखी तो वो गिने चुने व्यक्ति हैं। आप मानते हैं ना इस बात को? आप कहेंगे ये कौन सी नई बात बता रहे हो? ऐसा तो है ही, सर्वत्र जिधर देखो दुखी लोग ही नजर आते हैं, सुखी तो कोई कोई नजर आता है, कोई कोई। तो मैं यहां आपसे यह कहना चाहता हूं कि वो जो कोई कोई सुखी नजर आता है, वास्तव में वो भी सुखी नहीं है। सुखी तो केवल राम का दास है। सुख होने का एक तरीका है, कैसे सुखी और शांत अपने आप को रखा जा सकता है, इस वीडियो में इसी पर हम चर्चा करेंगे। एक लाइन जो अक्सर आपने सुनी होगी, बहुत अधिक सुनी होगी, वो लाइन है, मन थोड़ी देर ठहर जा, रब दा नजारा लेण दे। आप में से किस किस ने लिया है रब दा नजारा? रब को देखना, रब का नजारा लेना नहीं होता। रब के नजारा लेने से तात्पर्य है हम रब के अंदर उतर जाएं। ये जो कण कण में रमा राम है, हम इसके अंदर उतर जाएं, इसे एकाग्र होकर के देखें। इसके अंदर उतरने से तात्पर्य है देखें इसके अंदर या इसमें क्या क्या है, इसमें क्या है। जब हम इस चीज को आत्मसात करने लगते हैं तो फिर हम रब का नजारा लेने लगते हैं, और जब हम रब का नजारा लेने लगते हैं तो फिर हमें ना सुख का एहसास होता है और ना ही होता है दुख का एहसास। हमें फिर केवल और केवल आनंद का एहसास होता है। मन थोड़ी देर ठहर जा, रब दा नजारा लेने दे। प्यारे भाई बहनों, ऐसा नहीं है कि मेरे जीवन में दुख नहीं है, परेशानियां नहीं हैं, दिक्कतें नहीं हैं। सांसारिक दिक्कतें, परेशानियां, दुख तो मेरे जीवन में भी हैं। मुझे भी फीवर होता है, जुकाम भी होता है, कई बार चोट भी लगती है और मन दुखी भी होता है। लेकिन बावजूद इसके, चूंकि सदगुरु की कृपा से मैंने इस ब्रह्म को जाना और इसमें उतरने का निरंतर प्रयास करता हूं, इसका नज़ारा लेता हूं, तो वो चीज़ मुझे एहसास नहीं होती, मुझे केवल आनंद का एहसास होता है, आनंद का एहसास होता है। आप भी इस आनंद में डूब जाइए, एहसास होगा। कैसे, आइए जानते हैं। सबसे पहले रब को देखिए, इस निराकार परमेश्वर को देखिए। ये बिल्कुल शांत है, इसमें कोई हलचल नहीं होती, ये हिलता नहीं है, ये डुलता नहीं है, ये उड़ता नहीं है, इस पर कोई शस्त्र आघात नहीं करता, इसको हवा उड़ा नहीं सकती, इसे पानी गीला नहीं कर सकता और अग्नि इसे जला नहीं सकती।
यद्यपि ये सारी की सारी चीजें इसी में होती हैं, हवा इसी में चलती है, पानी इसी में मौजूद है, अग्नि इसी में जलती है, बावजूद इसके इन सब का इस पर कोई असर नहीं होता। ये तो शांत है, तो आप भी इसे देखते हुए शांत होने का प्रयास कीजिए, शांत होने का। अब आंखें आप बंद कर लीजिए। आप आंखें बंद करके जब रब का नज़ारा लेंगे तो आपको ये बिल्कुल शांत दिखाई देगा, बिल्कुल शांत। इसको शांत देखकर क्या आप अपने अंदर शांति का अनुभव नहीं कर रहे हैं? क्या आप धीरे-धीरे शांत नहीं हो रहे हैं? इसे देखकर, इसका एहसास करके, इसे आत्मसात करके, इसका नज़ारा लेकर के महसूस की है, क्या आप नहीं कर रहे? यदि अभी नहीं कर रहे हैं तो और अभ्यास कीजिए। अभ्यास करने से ही ये शांत परमेश्वर आपको शांति से भर देगा, आपके अंदर सुकून आ जाएगा, आपके अंदर चैन आ जाएगा। अब जरा फिर से इसे देखिए, इसके जैसा विशाल कोई है ही नहीं और इसके जैसा सूक्ष्म कोई है ही नहीं। ये सबसे बड़ा है। इसलिए इस्लाम वाले कहते हैं अल्लाहु अकबर, अल्लाह बहुत बड़ा है। मैं कहता हूं बहुत बड़ा नहीं, ये अनंत विस्तारित है, इससे बड़ा कुछ है ही नहीं। जहां तक आप सोच भी नहीं सकते ये उससे भी बहुत परे तक है, आकाशों से बहुत परे तक इसकी पहरेदारी है, यानी इसके विस्तार का कोई अंत नहीं है, इसलिए ये अनंत है। अब आप फिर से उसी अवस्था में आ जाइए, आंख बंद करके देखिए इसके विस्तार को, सोच भी नहीं जा सकती वहां तक। और इसके विस्तार में फिर आप इसके सूक्ष्म रूप को देखिए, कितना सूक्ष्म है इसका रूप, परमाणु से भी छोटा। बालाग्र सतभागस्य शतधा कल्पितस्य चय भागो देवस्य स विज्ञे स चान्यन्यत्याय कल्पते। उपनिषद कहते हैं कि एक बाल की नोक के सौ टुकड़े करो और फिर उनमें से एक टुकड़ा उठाकर आप उसके भी सौ टुकड़े करो, फिर जो एक टुकड़ा आता है ये उतना सूक्ष्म है, कल्पनाओं से भी परे, आप कल्पना भी नहीं कर सकते, देखना तो बहुत दूर की बात है। तो आप इसके सूक्ष्म रूप को और इसके विशाल रूप को, दोनों को अपने अंदर एहसास करें, फिर देखें आप कितना आनंद आता है। और हम, हम इसी के अंश मात्र हैं, हम इसी के अंश मात्र। तो ये जितना विशाल है उतना विशाल मेरे मैं का भी वजूद है और उतना ही सूक्ष्म मेरे मैं का ही वजूद है। जब मैं अपने मैं के विशाल वजूद को शून्य कर देता हूं तो मैं इसमें समाहित हो जाता हूं। तभी तो ये बात कही है, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि हैं मैं नाही। प्रेम गली अति सांकरी तामे दो ना समाई। प्रेम की जो गली है वो इतनी संकरी है कि इसमें मैं और तू, ये तू दोनों समा नहीं सकते। इसलिए मेरे मैं को जब मैं शून्य कर देता हूं, अपने अंदर मौजूद अहंकार को मैं जीरो कर देता हूं, तो फिर मेरा होता है परमेश्वर में प्रवेश। आप भी अपना परमेश्वर में प्रवेश कीजिए, अपने आप को जीरो बनाकर, तो फिर दुख का एहसास नहीं होगा, ना ही सुख का, फिर होगा आनंद का एहसास। रब का नजारा लेन दे मन, थोड़ी देर ठहर जा। अब फिर से इसे गौर से देखिए, ये निर्लेप है, इस पर कोई लेप नहीं चढ़ सकता। पानी गिराते हैं गिर जाता है, ये तो वैसे का वैसा ही है। अग्नि जलाते हैं, ये वैसे का वैसा ही रह-, रहता है, अग्नि शांत हो जाती है। वायु तेज चलती है, ये वैसे का वैसा ही रहता है, वायु शांत हो जाती है। ये बिल्कुल कैसा है? निर्लेप, इस पर किसी भी चीज का कोई लेप नहीं लगता। मेरे मन पर लगता है। मन को जब तक इसके चरणों में समर्पित नहीं करूंगा, मेरे मन पर तमाम दुनियावी लेप लगे ही रहेंगे। मन की शांति के लिए मुझे मन को इसके चरणों में समर्पित करना ही होगा। मन के समर्पण के विषय में इसीलिए तो कहा है, मन राखो सतगुरु के पास। आप राखो कह दीजिए या कुछ कहते हैं बेचो, कुछ भी समझ लीजिए। मन राखो सतगुरु के पास, तिस सेवक के कारज रास। या कारज रास होने से मतलब ये नहीं कि आपके जो सांसारिक कार्य रुके पड़े हैं वो आपके बन जाएंगे। उसको बनाने के लिए तो प्रकृति है, आपकी मेहनत है, आपका कर्म है उसको बनाने के लिए। आपका जो कार्य बनेगा वो कौन सा बनेगा? आपका जो अशांत मन है, आपके अंदर जो अशांति है, वो अशांति शांति में परिवर्तित हो जाएगी जब आप मन को अपने सदगुरु के चरणों में बेच देंगे, रख देंगे। आपके पास मन ही नहीं रहेगा। वो जो आपके पास अब रहेगा वो आपके पास रहेगी सतगुरु की थिंकिंग, इस निराकार का विस्तार, इस निरंकार का निर्लेपन। जब इस पर कोई लेप नहीं होता तो फिर आप पर कैसे कोई लेप हो जाएगा? नहीं होगा। बीमारियां यदि लगेंगी तो शरीर को लगेंगी, आपको नहीं लगेगी। दुर्घटना होगी तो शरीर को होगी, आपको नहीं होगी। यदि कर्ज लगा है तो वही शरीर के साथ लगा है ना, आपके साथ थोड़ी लगा है। आपको ये शरीर थोड़ी हो, आप तो वो हो जिसकी वजह से शरीर जीवित रहता है। आप तो वह हैं जिसकी वजह से साँसें चल रही हैं। आप तो वह हैं जिसकी वजह से नेत्र देख रहे हैं, कान सुन रहे हैं और दास बोल रहा है। आप तो वो हैं, आप परमात्मा का ही रूप हैं, परमात्मा का ही रूप। बस अंतर कहाँ है? अपने आप को पृथक मान करके रखा है। अष्टावक्र जी कहते हैं, यदि देहम पृथक कृत्य चिति विश्राम्य तिष्ठसि अधुनैव सुखे शांत बंध मुक्तो भविष्यसि। यदि आप इसी क्षण अपने आप को इस शरीर से अलग कर देंगे तो आपके इस नीरस जीवन में आनंद आना आरंभ हो जाएगा। आपके अशांत मन में शांति उसी क्षण आ जाएगी, आपके सारे दुख उसी क्षण समाप्त हो जाएँगे, क्योंकि आप तो ये शरीर है ही नहीं। आपने अब अपने आप को इस शरीर से अलग कर दिया है। केवल मानने से बात नहीं बनेगी, करने से बात बनेगी। और करेंगे कब? तब जब इस वास्तविकता को देखेंगे, ये यथार्थ है, केवल परमात्मा ही यथार्थ है, इसके अतिरिक्त कुछ भी यथार्थ है ही नहीं। बाकी सब मिटने वाला है, समाप्त होने वाला है, नष्ट हो जाने वाला है। शाश्वत है परमात्मा, केवल परमात्मा, इसके अतिरिक्त और कुछ भी नहीं। देखिए तो जरा इसे गौर से, क्या ये शाश्वत नहीं है? क्या ये अर्वाचीन नहीं है? क्या ये अच्छेद्य नहीं है? क्या ये अभेद्य नहीं है? इसमें कभी भी कुछ अप्राकृतिक नहीं घटता, इसमें सब कुछ प्राकृतिक ही घटता है। और प्राकृतिक जो होता है वो सदा परिवर्तनशील होता है, बदलने वाला होता है, मिटने वाला होता है। और जो मिटने वाला होता है उसका गम क्यों करें? हमें तो शाश्वत के साथ जोड़ा गया है, तो शाश्वत के साथ रहें, परमात्मा को देखें, इसके हो जाएँ और मन को कहें ठहर जा, ठहर जा, थोड़ी देर रबदा नजारा लेने दे। प्यारे भाई बहनों, ये जो दुख है, ये जो परेशानियाँ हैं, ये जो दिक्कतें इंसान के जीवन में आती हैं, कभी-कभी असाध्य रोग हो जाते हैं, चिंताएँ घेर लेती हैं खुद को भी और परिवार वालों को भी। अधिक से अधिक क्या होगा, ये जो पंच भौतिक शरीर है यही तो नष्ट हो जाएगा, क्योंकि बीमारियाँ इसी को तो लगती हैं। वो जो आत्म तत्व है उसे तो कोई बीमारी कभी लगती ही नहीं, वो तो निर्लेप का अंश निर्लेप ही है। कई लोग कर्ज से परेशान होकर सुसाइड कर लेते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। इस देह का मूल्य समझा ही नहीं। ये देह भी बहुत कीमती है मनुष्य की, क्योंकि इस देह में रहकर ही इंसान कुछ भी कर सकता है। प्रयास करे, अधिक से अधिक क्या होगा, ये देह ही तो नष्ट हो जाएगी, देह को चलाने वाला जो आत्म तत्व है वो तो शाश्वत है, शाश्वत परमात्मा की तरह से। इसलिए कृपा करो, बख्शिश करो। जिस दिन हमारा मन ठहर जाता है, सारी चिंताएं, सारे दुख, सारे कष्ट, यहां तक कि सुख भी समाप्त हो जाते हैं। व्यक्ति कुछ भी करते हुए, तमाम सांसारिक कर्म करते हुए इस जीवन का आनंद लेता है, इस जीवन में आनंद लेता है और परमात्मा का होकर रह जाता है। आप भी हो जाइए परमात्मा के, बस अपने जीवन को परमात्मा की धरोहर समझ करके इसे जीना आरंभ कीजिए। बख्शिश करो। और अधिक ना कहते हुए इन्हीं शब्दों के साथ आपसे इजाजत चाहूंगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।